महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण को लेकर शिंदे सरकार की मुश्किलें कम होती दिखाई नहीं दे रही हैं। पहले मनोज जरांगे पाटिल ने आरक्षण की मांग को लेकर शिंदे सरकार की नींद उड़ा दी थी और अब शिंदे सरकार के मंत्री मराठा आरक्षण को लेकर शिंदे सरकार को घेर रहे हैं। क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में। महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण का मामला तूल पकड़ रहा है। इसकी अधिसूचना के खिलाफ ओबीसी नेताओं ने कड़ी नाराजगी व्यक्त की है। इस संबंध में मुंबई में छगन भुजबल के आवास पर ओबीसी नेताओं की बैठक हुई, जिसमें यह तय हुआ कि राज्य सरकार के फैसले के खिलाफ 1 फरवरी को विधायकों, सांसदों और तहसीलदारों के आवासों के बाहर विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। साथ ही पिछड़ा वर्ग आयोग, न्याय शिंदे कमेटी को खत्म करने की मांग की गई। मंत्री भुजबल ने आगे बताया कि इस बैठक में 26 जनवरी को मुख्यमंत्री से प्रकाशित मसौदे को रद्द करने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया गया, जिसमें मराठा कोटा कार्यकर्ता मनोज जरांगे की मांगों को स्वीकार कर लिया गया था। छगन भुजबल ने कहा कि वो ओबीसी अधिकारों के लिए यही नहीं रुकेंगे, बल्कि अदालती लड़ाई लड़ने के लिए भी तैयार हैं। नेताओं ने दृढ़ संकल्प व्यक्त किया कि सभी ओबीसी को पार्टी की भागीदारी को छोड़कर एक साथ मिलकर काम करने की जरूरत है। सिर्फ यही नहीं, मराठा आरक्षण को लेकर बीजेपी के सीनियर नेता और केंद्रीय मंत्री Narayan Rane ने महाराष्ट्र में Eknath Shinde सरकार के एक फैसले पर आपत्ति जताई है। उन्होंने 28 जनवरी को मराठा समुदाय को आरक्षण मिलने तक ओबीसी को मिलने वाले सभी लाभ देने के महाराष्ट्र सरकार के फैसले पर असहमति जताई। Narayan Rane ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर लिखा, Eknath Shinde की अगुवाई वाली सरकार के इस कदम से अन्य पिछड़े समुदायों के अधिकारों पर असर पड़ेगा। महाराष्ट्र में इससे अशांति फैल सकती है। 29 जनवरी को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और मराठा कोटे से जुड़े मुद्दे पर विस्तार से बात करेंगे। महाराष्ट्र सरकार के इस फैसले के खिलाफ सिर्फ Narayan Rane ही नहीं, बल्कि कैबिनेट मंत्री छगन भुजबल भी हैं। उन्होंने भी राज्य सरकार के इस फैसले पर असंतोष जताया और ओबीसी श्रेणी में मराठों के पिछले दरवाजे से प्रवेश पर सवाल खड़े किए। आपको बता दें, 27 जनवरी को महाराष्ट्र सरकार ने मराठा आरक्षण को लेकर मनोज जरांगे की सभी मांगे मान ली थी। जरांगे ने इसके बाद अनिश्चितकालीन अनशन समाप्त कर दिया था। फिर मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने घोषणा की थी कि जब तक मराठों को आरक्षण नहीं मिल जाता, तब तक उन्हें ओबीसी को मिलने वाले सभी लाभ दिए जाएंगे। राज्य सरकार ने आंदोलन खत्म कराने के लिए एक मसौदा अध्यादेश भी जारी किया था। शिंदे सरकार ने इससे पहले भी आरक्षण का वादा किया था और दोनों बार मनोज जरांगे पाटिल ने इसी वादे पर अनशन खत्म कर दिया। हालांकि आरक्षण का रास्ता अब भी साफ नहीं है। मनोज जरांगे ने भी चेतावनी दी है कि इस बार धोखा हुआ तो मुंबई के आजाद मैदान आऊंगा। db live ki report.